नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनियर प्रभात कुमार सिंग निरला कंस्ट्रक्शन यूटूब चरनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो आप लोग ने बहुत सारा घरों में देखा होगा कि घर बनाते समय लोग कॉलम या फिर बीम में 6 mm का सरिया का इस्तेमाल रिंग की रूप में कर लेते हैं तो क्या यह सही है या फिर गलत है इसी के बारे में आप लोग आज बताना जाता हूँ क्योंकि यह गलती है वो बहुत सारे लोग आजकल कर रहे है और comment box में बहुत सारे लोग करते हैं कि इस सही है या फिर गलत है तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि झाना जारा और इसके साथ धो इस घर का प्लिन फीम है जिसे हम लोग आम भासा में कुर्सी लेवल का बीम बोलते हैं उसमें जो सरीया लगाया गया है पहले इसके बार में जानते हैं फिर हम लोग रिंग के बारे में जानेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि चार सरिया के साथ इस बीन को बनाया जा रहा है दो सरिया है वो नीचे में लगाया गया है और दो सरिया उपर में यह चारो सरिया जो आप देख रहे हैं वो बारे एमेम के लगाया गया है यह जो सरिया है यह बिल्कुर चिकनावाला सरिया बहुत सार घरों मे आप लोग उने देख़ा होगा उपयोग भी घर में लोग कर लेते हैं जो कि सबप कामजोर करेंगे पहले कामजोर है और उसके 7-7 का 7 साथ इप छेमें मेंहं करते हैं तो कभी भी आप कॉलम या फिर बीम बनाएं तो 8 mm से कम डाया वाला सरीया के इस्तमाल आपको बिल्कुल भी नहीं करना है जैसा कि आप देख रहें यहां पर बिल्कुल चिकना वाला सरीया लगा दिया गया है बिना ग्रीप वाला सरीया जो पहले आता था या फिर आज कल क्राउंड में जो आता है सरीया आप लोग ने देखा होगा गोला बनाकर जाता है तो उस सरीया को लोग इस्तमाल अपने घरों में कर लेते हैं तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपके घर में कॉलम हो या फिर बीम हो, कहीं पे भी रिंग का इस्तेमाल करना हो, तो कम से कम 8 mm का सरिया का इस्तेमाल आपको करना है, वो भी ग्रीप वाला, तो दोस्तों उमीद है जो मैं कहने का कोजिस कर रहा हूँ, आप समझ क्या होंगे, अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करने के साथ साथ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आने वाले घर बनाने से समधित वीडियो आप आसानी के साथ देख सके, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए इं